कहते हैं कला और हुनर किसी धर्म, जाति, अमीरी, गरीबी की सीमा से बंधा नहीं होता। यह बात साबित करती हैं मिथिला पेंटिंग कलाकार दुलारी देवी, जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। बिहार के मधुबनी जिले के रांटी गांव की रहने वाली दुलारी देवी आज कोई मामूली नाम नहीं है। इनके हुनर की चर्चा न केवल देश बल्कि विदेशों में होती है। दुलारी देवी की पेंटिंग ने कला प्रेमियों को मंत्रमुग्ध कर दिया है। पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम आजाद तो उनकी पेंटिंग के बड़े प्रशंसक रहे। इनकी चित्रकला में देवी देवता, पारंपरिक चित्र और सामायिक विषयों का रंगों के जरिए बेहतरीन तरीके से चित्रण होता है। देखने वाला एक बार देखने के बाद बार बार निहारने को मजबूर हो जाता है। मिथिला पेंटिंग के क्षेत्र में दुलारी देवी की आज अलग पहचान है। इस मुकाम को हासिल करने के लिए उन्होंने लंबा संघर्ष भी किया। हम आपको उनके संघर्ष के बारे में बताने से पहले यह बता दें कि दुलारी देवी अब तक अलग अलग विषयों पर सात हजार मिथिला पेंटिंग बना चुकी हैं। मिथिला कला में उनके विशिष्ट योगदान के लिए उन्हें कई सम्मान भी मिले। साल 2012-13 में उन्हें बिहार सरकार ने कला पुरस्कार और उद्योग विभाग ने राज्य पुरस्कार से सम्मानित किया। उन्हें ललित कला अकादमी दिल्ली की ओर से साल 1999 में सम्मानित किया गया। इसके अलावा गीता वुल्फ की किताब फॉलोइंग माई पेंट ब्रश और मार्टिन ली कॉज की फ्रेंच में लिखी किताब में दुलारी देवी की कला और उनके संघर्ष का जिक्र मिलता है। इग्नू के लिए मैथिली में तैयार आधार पाठ्यक्रम के मुख्य पृष्ठ के लिए भी दुलारी देवी की पेंटिंग का इस्तेमाल किया गया। अगस्त 2015 में पटना में बिहार संग्रहालय के उद्घाटन के मौके पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन्हें कार्यक्रम में शामिल होने के लिए खास तौर पर आमंत्रित किया था। यहाँ कमला नदी की पूजा पर की गई उनकी पेंटिंग को भी शामिल किया गया था। बोध गया के नौलखा मंदिर की दीवारों पर उनके बनाए चित्र देखे जा सकते हैं। दुलारी देवी का जीवन बचपन में कठिनाइयों में बीता। साल 1965 में बेहद गरीब मल्लाह परिवार में जन्मी दुलारी देवी घर के काम में मदद के अलावा अपने भाई और पिता के साथ मछली पकड़ने और बेचने में साथ देती थीं। 12 साल की छोटी उम्र में उनका विवाह हो गया। उनके ससुराल में भी आर्थिक स्थिति अच्छी ना थी। उनकी छह साल की बेटी की आकस्मिक मौत ने उन्हें गहरा दुख दिया, जिसके बाद वो ससुराल से मायके चली आईं। ससुराल में वो करीब सात साल रहीं। मायके आने के बाद वो जानी मानी कलाकार महासुंदरी देवी और कर्पूरी देवी के घर पर छह रुपए महीने पर साफ सफाई का काम करने लगी। यहाँ उन्होंने महासुंदरी देवी को चित्र बनाते देखा। महासुंदरी देवी मधुबनी चित्रकला की महान चित्रकार और पद्मश्री से सम्मानित कलाकार थीं। यहाँ बताते चलें कि महासुंदरी देवी के बारे में विश्व प्रसिद्ध चित्रकार पिकासो ने लिखा था कि लोग मुझे बड़ा कलाकार बताते हैं, लेकिन जब मैं अपनी कला को देखता हूँ तो पाता हूँ कि महासुंदरी देवी मुझसे भी बड़ी कलाकार हैं। महासुंदरी देवी मिथिलांचल की महिलाओं और यूथ को रोजगार के लिए मैथिली चित्रकला सीखने के लिए प्रोत्साहित करती थीं।
दुलारी देवी को यहीं झाड़ू पोछा करते हुए जीवन का मकसद मिला। उन्होंने महासुंदरी देवी से चित्रकला यानी पेंटिंग सीखनी शुरू कर दी। इस बीच दुलारी देवी के माता पिता का निधन भी हो गया, लेकिन पिछली बार की तरह दुलारी देवी निराश नहीं हुई और पेंटिंग को अपना जीवन मान लिया। वो अपनी लगन और संकल्प के बूते अपने हुनर को संवारती रहीं। दुलारी देवी बताती हैं कि कर्पूरी देवी उन्हें अपनी बेटी जैसा मानती थी और वो खुद उन्हें माँ मानती थी। साल उन्नीस सौ चौरासी में उन्हें इस कला का प्रशिक्षण मिला। इसके बाद तो उन्होंने विपरीत हालात में भी पीछे मुड़कर नहीं देखा और पूरी लगन से अपने काम में लगी रही। दुलारी देवी पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन आज वो बिहार की शान है। मधुबनी चित्रकला के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान करने वालों में दुलारी देवी पद्मश्री पाने वाली पांचवी महिला कलाकार हैं। उनसे पहले साल 2011 में महासुंदरी देवी, साल 1975 में जगदम्बा देवी, साल 1980 में सीता देवी, साल 1985 में गंगा देवी को भी इसी क्षेत्र में अहम योगदान के लिए पद्मश्री मिला है। एक दफे फिर दुलारी देवी ने नारी शक्ति का एहसास करवाया है। रैड नेटवर्क की टीम दुलारी देवी के प्रयास और उनके संघर्षों को सलाम करती है और साथ ही साथ उम्मीद करती है कि दुलारी देवी दूसरी महिलाओं की भी प्रेरणा स्रोत बने।